छिन्नों का गुणनखंड कैसे करते हैं अभी हम देखेंगे। देखिए बच्चों, गुणनखंड का मतलब क्या होता है? किसी भी नंबर को प्राइम नंबर के मल्टीप्लाई के रूप में लिखना। यदि आप गणित बेसिक से सीखेंगे तो आपके लिए गणित आसान हो जाएगा। तो सर ये प्राइम नंबर कौन से रहते हैं? ये रहते हैं दो, तीन, पाँच, सात। ये आपके एक से लेकर दस तक के प्राइम नंबर है। ठीक है, तो यहाँ पर हम सर्वप्रथम देखें क्या ये दो से विभाज्य है? यस, दो का भाग गया छः बार, चार दो आठ, आठ दो सोलह। फिर इसमें दो का भाग तीन दो छः, दो दो चार, चार दो आठ। फिर इसमें दो का भाग एक, छः दो बारह, दो दो चार। फिर इसमें दो का भाग आठ बार, एक बार। इक्यासी में दो का भाग नहीं जा रहा है लेकिन तीन का भाग जा रहा है कितना? दो बार, सात बार। इसमें तीन का भाग जा रहा है नौ बार, नौ में तीन का भाग जा रहा है तीन बार। फिर तीन में तीन का भाग आपका एक बार। ठीक है, तो देखिए लास्ट हमारा एक आ गया है, मतलब कि आपका प्रक्रिया पूरा हो गया है। तो बारह सौ छिन्नू बराबर हम क्या लिख सकते हैं? देखिए दो कितनी बार है? एक, दो, तीन, चार। इसको क्या लिखेंगे? दो का घात चार। तीन कितनी बार है? एक, दो, तीन, चार। इसको क्या लिखेंगे? तीन का घात चार गुणा में, या दो को चार बार गुणा में लिख सकते हैं, तीन को चार बार गुणा में लिख सकते हैं। ठीक है, ये बेसिक बातें आप खुद जानते हैं। ओके, आसान है। धन्यवाद। Surendra Khilery YouTube पर सर्च करें और हमारे अन्य video देखें।